Hello students, welcome to my YouTube channel online learning. यहाँ आप देख सकते हैं जीजीयू की मेरिट सूची में बड़ी गड़बड़ी हुई है। कम अंक वालों का नाम भी प्रवेश सूची में है और फार्मेसी डिपार्टमेंट में कल एक छात्र को प्रवेश से वंचित कर दिया गया। ये न्यूज़ क्या है हम देखते हैं, नई दुनिया की न्यूज़ है। यहाँ लिखा है, देख सकते हैं, फीस जमा करने के बाद भी छात्र प्रवेश से वंचित। ये देखिए बिलासपुर नई दुनिया की न्यूज़ है। यहाँ लिखा है गुरु घासीदास केंद्रीय विश्वविद्यालय को मेरिट सूची में गड़बड़ी का मामला सामने आया। कम अंक वाले को प्रवेश सूची में नाम होने और अधिक अंक वाले बाहर करने की शिकायत हुई है। इसके अलावा फार्मेसी विभाग में एक छात्र को फीस जमा करने के बाद प्रवेश से वंचित कर दिया गया। आगे न्यूज़ देखते हैं। यहाँ पे देखिए और लिखा हुआ है, केंद्रीय विश्वविद्यालय में सत्र 2020-21 में प्रवेश को लेकर भारी लापरवाही बरती जा रही है। एक के बाद एक गड़बड़ी के आरोप लग रहे हैं। ताज़ा मामला फार्मेसी विभाग का है, जहां एक छात्र को शुक्रवार को प्रवेश से वंचित कर दिया गया। छात्र का कहना था कि अधिकारी आंख बंद कर काम कर रहे हैं, छात्रों के भविष्य को लेकर कोई चिंता नहीं। आरक्षण नियमों के पालन में भी लापरवाही बरती जा रही है। आलम यह है कि छात्र छात्रों का दावा आपत्ति की का भी समय नहीं दिया गया। इसको लेकर अभिभावक भी नाराज है। दावा आपत्ति का समय का समय ने दावा आपत्ति का समय ने दिए जाने से छात्रों के बीच दावा आपत्ति का समय नहीं दिए जाने के बीच यह शंका और भी गहरी गहरा रही है कि केंद्रीय विश्वविद्यालय में प्रवेश के लिए जारी सूची में ईमानदारी नहीं बरती गई। इसके अलावा एक छात्र को बारहवीं में 95 फीसदी अंक मिले, मेरिट सूची में उससे नब्बे फीसदी से कम कम कर दिया गया। मेरिट सूची में उसे नाइन्टी फीसदी से कम कर दिया गया। मामले में अब छात्र छात्राओं की नाराजगी बढ़ती जा रही है। मीडिया से सेल प्रभारी प्रो प्रतिभा जे मिश्रा ने कहा कि संबंधित विभाग से जानकारी लेने के बाद ही स्थिति स्पष्ट हो सकेगी। तो ये जीजीयू का न्यूज़ है जो आज के नई दुनिया में आया है बिलासपुर डिवीज़न के। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये नया चीज़ जो हमको सा, हमारे सामने आ रहा है। जीजीयू के मेरिट लिस्ट में प्रवेश एडमिशन लिस्ट में ये ऐसी गड़बड़ी यहाँ पे दिखाई जा रही है कि एडमिशन फ़ीस जमा करने के बाद भी उसे एडमिशन नहीं दिया। 95 परसेंट मार्क्स आए लेकिन मेरिट सूची में उसका नाम मार्क्स 90 लिख दिया गया है। ये सब कुछ क्या है? ये एक मिसअंडरस्टैंडिंग है या गलत प्रिंट हुआ है कि ये सचमुच में कुछ वहाँ गड़बड़ी हो रही है? ये तो आगे न्यूज़ में पता चलेगा। एडमिशन होते जा रहे हैं तो कि सचमुच ऐसा कुछ हो रहा है, क्योंकि बिकॉज़ ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी और यहाँ ऐसा चीज़ होना मीन्स एक बहुत ही बड़ी बात है कि इस यूनिवर्सिटी में भी ऐसा हो रहा है।
कि यहाँ पे टीचर्स कोई भी सीरियस नहीं है एडमिशन को लेके, लोग रिजर्वेशन भी नहीं देख रहे हैं, किसी को भी एडमिशन दे दे रहे हैं। इसका मतलब या तो शायद यहाँ पे भी आप बोल सकते हैं करप्शन का कुछ खेल है, या फिर आप ये बोल सकते हैं कि वो अपना काम नहीं करना चाहते, इसको लेके कुछ ना कुछ मामला है, या कुछ हो सकता है मिसप्रिंट हुआ हो, या वाकई में ऐसा कुछ मामला हो कि सचमुच ऐसी कुछ लापरवाही बरती जा रही हो, या कुछ करप्शन ऐसा कुछ इशू हो सकता है। अब हम बोल नहीं सकते कि क्या है, बट आगे हम उम्मीद करते हैं कि ऐसी कोई न्यूज़ और ना आए और ये सिर्फ और सिर्फ एक मिसअंडरस्टैंडिंग और एक कन्फ्यूजन जैसा ही हो, सच में ऐसा हुआ ना हो, क्योंकि ये स्टूडेंट्स के फ्यूचर का सवाल है और जिस तरीके से जो नियम बनाए गए हैं उसी तरीके से सारे यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस को फॉलो करके स्टूडेंट्स को एडमिशन देना है मेरिट के बेसिस पे ही। तो आई होप इस न्यूज़ में मैंने जो भी कुछ आप लोगों के लिए बताया वो आप लोगों के लिए helpful होगा। तो मेरे इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें आगे की वीडियो के अपडेट्स के लिए। Thank you so much for watching this video.